वाय। तो लरन अबाउट निूट्रलाइजेशन क्या है जब आप एसीड और बेस को मिला दो तो पानी और सॉल्ट बन जाता है जिसको हम बोलते हैं निूट्रलाइजेशन Neutralization का मतलब है दूसरी बाशा में कि Acid और Base की Power को खतम कर देना Acid और Base की जो ताकत है उसको खतम कर देने को ही बोलते हैं Neutralization Neutral ना Positive ना Negative Maths में हम पढ़ते हैं ना Positive Integers, Negative Integers तो अगर 0 जो है उसको Neutral Integers बोला जाता है जैसे कि हमने डिसकस किया था है कि नहीं ठीक है तो उसी के तरह इसको हम क्या कर रहे हैं? 0 बना रहे हैं क्या कर रहे हैं? 0 बना रहे हैं तो एक चीज़ आपको यहां पर याद रखनी है कि Whenever you mix Acid and Base जब भी आप Acid और Base को Mix करते हो मिलाते हो तब आपको Salt मिलेगा वो कोई भी Salt खाने वाला Salt हो ऐसा जरूरे नहीं है Any type of salts can be formed and plus it will release water उसके साथ साथ पानी भी निकलेगा मतलब जो भी आपके पास होगा न that is a salt water ठीक है? So now without wasting any time let us start neutralization We have learned that when an Acid reacts with a Base हमने यह सीखा है कि जब भी Acid Base के साथ react करता है या Base Acid के साथ react करता है It forms Salt and Water वो नमक और पानी बनाता है ठीक है? यहाँ पे नमक खाने वाला नमक नहीं है So don't mistake this word Salt are of many types बहुत ही type के salts होते हैं ठीक है? और हर Salt खाने वाला Salt नहीं होता ठीक है? Such a reaction is known as a neutralization reaction जब यह Acid और Base को मिला और पानी और नमक बनता है तो इसी reaction को हम neutralization reaction बोलते हैं Heat evolved during this process प्लस इसके साथ साथ थोड़ी सी गर्मी का लेंदेन भी होता है That means कि अगर आप neutralization process करते हो तो हो सकता है वो जो जग है वो जो काच का बीकर है in which you are doing the reaction that might get heated or might get cooled हो सकता है कि वो बीकर थोड़ा सा गरम हो जाए बहुत ज़ादा गरम हो जाए थोड़ा सा थंड़ा हो जाए बहुत ज़ादा थंड़ा हो जाए दोनों chances से because it awards heat इसके अंदर heat का गर्मी का लेंदेन होता है जैसे कि हमने 4th chapter में heat पड़ा था ठीक है so simple reaction इसका क्या है if you are adding acid plus base acid और base को मिला देते हो तो वो बनेगा it will convert it to salt plus water नमक और पानी बनेगा तो चलो इसको एक reaction के साथ भी देख लेते हैं suppose you do have a hydrochloric acid you do have a hydrochloric acid which is known as HCl that is acid and sodium hydroxide which is a base क्या है base है acid और base तो पानी बनना है water will be formed तो यहाँ पे हमें H को ढूंडना है तो यहाँ पे देखो एक H आपको दिख रहा है यहाँ पे यहाँ पे दूसरा H हो गया तो H2 तो हमें मिल गया बात में यहाँ पे देखो O is also there O is also there तो H2 को निकाल दो और 1 O को निकाल दो तो H2 O तो हमारे पास मिल गया ठेक है अभी बचा क्या उसको ध्यान से देखो आप देखोगे कि हमारे पास यहाँ पे N A पच गया है और यहाँ पे C L पच गया है ठेक है तो अभी आप बोलोगे सर्फ पहले किसको लिखे है तो आपको पहले मैटल को लिखना है अभी N A और C L में से मैटल कौन सा है सोडियम मैटल है ठीक है अभी यह सारे elements ना स्कूल आओगे तब मैं आपको याद करवाँगा और वो एक बार याद हो गए तो आपको तो यह सारी चीज़े बच्चों का खेल लगी ठीक है तो देखो N A पहले रिखा N C L will be afterwards So it is N A C L Sodium Chloride है के नहीं तो it is a salt और यह salt खाने वाला salt है जिसको आप सबजी में डालते हो दाल में डालते हो यह वो नमक है that is sodium chloride और एक salt होता है जिसको आपको खा सकते है which is K C L N A की जग़ पे K जिसको आपको बोलते है potassium chloride what is it? potassium chloride उसको आपको बोलते है सिंधव नमक क्या बोलते है सिंधव नमक टेक है वो भी नमक हम खा सकते है और वो ज़्यादा nutritious भी होता है ओके सो यह formation आपको याद रखनी है हो सके तो दो बार लिख लो ताकि आपको problem ना हो याद करने चलो types of salt formed कौन-कौन से type के salts बन सकते है ठीक types of salt form क्या हर बार एक ही तरीके का नमक बनेगा या अलग-अलग बनेगा वो हम किस तरीके से define कर सकते हैं हमें कैसे पता चलेगा यह नमक खाने वाला है यह नमक खाने वाला नहीं है it is good for health it is not good for health is it poisonous or not हमें कैसे पता चलेगा that we are going to know depending on the strength of acid and base taking part in the neutralization reaction different salts are formed किस तरीके का acid और किस ताकत का acid हम इस्तमाल करते हैं उसके ओपर depend करता है कि नमक किस तरीके का बनेगा समझ रहे हो मतलब ताकतवर acid ले रहे हो ताकतवर acid का pH क्या होगा nearer to 1 nearer to 0 एक से नस्दीक वाले सारे acid powerful acid है strong acid है ठीक है और 7 से नस्दीक वाले 6 हो गया 6.5 हो गया that are weak acids उन सभी को हम क्या बोलेंगे कमजोर acid उसी तरीके से strong base किस को बोलेंगे जिसका number 14 से close होगा 13.5 13.7 13 12.9 इन सभी को बोलेंगे strong base और 7 से नस्दीक वाले होंगे और 7 के बाद वाले 7.4 8 तो इन सभी को बोलेंगे weak base कमजोर base तो अगर ध्यान से देखो यहां पर एक reaction दिया गया है if you are taking strong acid मतलब जिसकी pH value एक से नस्दीक हो और weak base लेते हो जिसकी pH 7 से 8 या 9 के बीच में हो तो ऐसे में acidic salt बनेगा क्योंकि powerful कौन है acid powerful है और base weak है तो यहां पर जो नमक होगा वो acidic नमक होगा मतलब उस नमक को खाओगे तो आपकी जबान जल जाएगी ठीक है उसको छूओगे तो भी burning sensation होगा मतलब जल रहा है ऐसे लगेगा और पानी तो वो छोड़ेगा ही छोड़ेगा समझ में आया तो देखो strong acid weak base strong salt या फिर acidic salt समझ में आया जो मजबूत है वही अपना power salt को देगा जो weak है वो तो खुदी weak है वो क्या power देगा समझ में आया अच्छा इससे उल्टा सोचो कि strong base weak acid या फिर ऐसे लेखो weak acid strong base तो क्यों सा salt होगा basic salt होगा क्योंकि strong कौन है base है और water तो छोड़ेगा ये छोड़ेगा समझ में आया है अब ही next condition ले दो strong acid strong base acid भी strong है base भी strong है तो अभी जो salt बनेगा न वो neutral हो जाएगा समझ में आया है वो जो salt है वो neutral है ना ही वो acidic होगा ना ही वो base होगा क्योंकि मम्मी पापा दोनों strong है acid भी strong base भी strong तो that will be neutral salt and water उसी तरीके से weak acid weak base so again neutral salt plus water क्योंकि जो नमक बनेगा वो weak weak में से neutral ही बना पाएगा plus 10 minus 10 0 but plus 11 minus 2 that will be plus 9 समझ में आ रहा है maths के साथ compare करें तो तो इसका example भी देख लेते हैं जिसमें acid strong हो और base weak हो तो यहाँ पे देखो hydrochloric acid is a strong acid we know and ammonium hydroxide NH4OH is weak तो यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं करना है hydroxide और hydrochloric ठीक है hydro hydro तो यह hydro hydro ना अपनी दोस्ती कर लेंगे और पानी बना लेंगे hydro hydro H2O ठीक है और यह जो ammonium है ना वो बचे कुछे से दोस्ती कर देगा कौन है chlorine तो यहाँ पे क्या बन गया ammonium chloride समझ में आ गया ठीक है चलो तो यह हमारा एक example हो गया आगे देखते हैं ओके next weak acid strong base weak acid ले लिया आपने कमजूर acid और strong base ले लिया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा basic salt बन जाएगा base वाला ठीक है और पानी तो release होना ही होना है इसका भी एक example लेना है तो क्या लेंगे which is a weak acid तो acetic acid is a weak acid ठीक है and strong base sodium hydroxide is a strong base ठीक है तो यहाँ पे hydroxide और acetic acid दोनों मिल जाएगे hydro तो निकल जाएगा और यह जो acetic है वो sodium acetate बन जाएगा दिख रहा है दिखो acetate और sodium mix हो रहे है sodium acetate और वो hydro hydro से पानी बन गया समझ में आया ठीक है next strong acid and strong base दोनों ताकतवर है या दोनों कमजोर है दोनों ही case में क्या बनेगा neutral salt उसको तो ना acetic बोला जाएगा ना base बोला जाएगा ठीक है वो neutral है उसको हम खा सकते हैं छू सकते हैं हर नमक को खाया नहीं जा सकता so be aware बट यह neutral है इसको हाथ में ले सकते हो कुछ भी नहीं होगा तो इसको कैसे करेंगे ध्यान से देखो hydrochloric acid strong acid sodium hydroxide strong base hydro hydro ने कर ली दोस दी so that is water और sodium and chlorine that is sodium chloride that is salt है कि नहीं very good इसके अलाबा भी बहुत सारे example हम solve करेंगे sodium chloride is a neutral salt note अभी एक note दिया है note को ध्यान से समझते है a few neutral salts can also be formed from a reaction between weak acid and weak basis देखा मैंने बताया था ना कि कुछ salt ऐसे भी होते हैं जो weak acid और weak basis से भी बनाए जा सकते है we experience a variety of neutralization reaction in our daily life हम अपनी daily life में भी ऐसे reaction देखते हैं अब इस देखो कैसे यह देखते हूँ have you ever bitten by a red ant और stung by a bee क्या आपको कभी लाल चिटी ने या मदुमक्खी ने काटा है the little ant or bee injects an acid which is a formic acid अभी छोटी लाल चिटी हो या मदुमक्खी हो वो जब काटती है तब उसके डंक में formic acid होता है into your skin which causes H&1 जब वो आपके body में चला जाता है तो acid जाने की वज़े से आपको बहुत ही छलन होती है और खुजली भी होती है to relieve the pain इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए it is said you must neutralize the effect of acid by rumming up paste of moist baking soda तो अगर आपने chemistry अच्छे से पढ़ा है तो आपको पता होना जाए कि आपके body में acid है अगर उसको neutralize करना है तो आपको base mix करना पड़ेगा तो जब भी आपको मदुमक्खी काटे या लाल चीटी काटे तो तब भी तुरंद घर में खाने का soda पड़ा होता है क्या baking soda ठीक है तो baking soda को जहाँ पे डंक लगा है वहाँ पे अगर आप लगा दोगे so it will give relief वो neutralize हो जाएगा पानी और salt बन जाएगा और आपको दर्द जलन और खुजली से छुटकारा मिल जाएगा है कि नहीं which is a basic in nature क्यों क्योंकि baking soda basic है you can also rub calamine lotion as it contains zinc carbonate which is a base आप चाहो तो calamine lotion भी लगा सकते हो जिसमें zinc carbonate लिखा हुआ हो वो भी एक basic है वो विको टर्मरिक नहीं cosmetic है वो सारी जो antiseptic cream होती है वो भी basic in nature होता है उसके साथ toothpaste जो होता है वो भी basic in nature होता है ठीक है तो ये भी आप लगाओगे तो आपको धर्थ से छुटकारा मिल जाएगा next certain bacteria present in your mouth convert sugar from food particles अभी ये चीज़ भी आप जान लो कि आप चाहो या ना चाहो या कितनी भी बार टुदब्रश करो आपके मूह में कुछ bacteria होते ही है जो आपके खाने को sugar में convert कर देते हैं ठीक है? अगर वो दातों के बीच में फस जाता है वो शुगर तो धीरे धीरे बैक्टेरिया बटने की वज़े से ये दात सड़ जाते हैं ठीक है? टूथपेस्ट कंटेंस आलकलाइन सब्स्टन्स जब ये आप टूथपेस्ट करते हो तो वो अलकलाइन सॉल्योशन होता है अलकलाइन सब्स्टन्स मतलब बेज़ norm plus water ठीक है? बेज को जब आप पाने के साथ मिला दे हो तो वो अलकलाइन हो जाता है तो ये ही अलकलाइन सॉल्योशन से जब आप ब्रश करते हो and we brush away the acid is neutralized तो हमारे दातों के बीच में खाना खाने के विज़े से जो भी acid बना है वो इस base के साथ mix होके neutralize हो जाता है and our treats are protected तो हमारे दात बच जाते हैं इसे लिए बोला जाता है कि daily brush करना चाहिए खाने के बार जितनी बार खाना खाते हो उतनी बार brush करना चाहिए अगर सुबह खाना खाया तो brush कर लो रात को खाना खाया तो brush कर लो तो आपके दात बहुत अच्छे रहेंगे next industrial waste from factories contains several acids इसके साथ साथ industry जो अपना कचरा बाहर निकाल दिया ना उसमें भी बहुत acid होता है once discharged into water bodies it harms both aquatic animals as well as palm अगर company या factory वाले ये कचरे को पानी में अगर डाल दे तो ये क्या हो जाएगा acid वाला पानी हो जाएगा जिससे क्या होगा मचलिया भी मर जाएगी और वो पानी जिन पौदों को मिलता है वो पौदे भी मर जाएगे it also results in soil pollution इसके साथ साथ पानी जमीन के अंदर भी जाता है तो जमीन भी खराब हो जाती है therefore industrial waste must be treated with basis इसे वज़े से इंडुस्री का जो भी कचरा हो अगर वो acidic हो तो उसको base से neutralize करना होता है और अगर वो basic कचरा हो तो उसको acid से neutralize करना पड़ता है for example acidic है तो calcium hydroxide से और base है तो acid से to neutralize them before disposing them all उसको बाहर फेक्टने से पहले neutralize करना बहुत ही जरूरी है ठीक है तो experiment हम करेंगे school में जब आपकी lab start हो जाएगी ओके चेक पोस्ट देख लेते हैं fill in the blanks indicators have the ability to tell us if a compound is acidic or basic the most popular and universally used indicator is universally हर लोग इस्तमाल करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं universal indicator so first fill in the blank is universal indicator pH of water is it is 7.4 ने it is 7 ठीक है 7 लेको pH of blood is 7.4 अगर आपको additional याद रखना है third the dash of china rose making a good indicator अभी china rose जो होता है उसके कौन सा हिसा अच्छा indicator है उसके pallets ठीक है उसके पत्ते so pallets of china rose make good indicator b give three examples of natural indicators natural indicator के तीन example दीजी ये मैं दिखाऊंगा नहीं अभी दो पेज पहले ही हमने देखा है ठीक है तो पत्ते घुमाओ ठीक है चलो मैं दिखा देता हूं क्योंकि science की textbook आप सभी के पास नहीं है give three examples of natural indicator natural indicators ये रहा ना ये रहा दिखा रहा है are examples of natural indicators ये पूरी लाएं for example litmus, germanic shoe, flower petals, purple leaf petals are the example of natural indicators है कि नहीं so this answer you have to write next क्या है question next question is what is universal indicator universal indicator किसको कहा जाता है so you have to write like where is universal indicator indicator indicators ठीक, यहां से आप इक सकते हैं दिखा रहा है the most popular and universally used indicator is litmus it can be used either as a solution or as a strip to the litmus paper, there are two types of litmus paper red and blue when litmus paper comes in contact with acid or basis it changes its color as shown in the following table table बनाने की जरूरत नहीं है ठीक है तो इसी को universal indicator बोला जाता है okay, चलो, next question what will happen to the color of a blue litmus paper when it is dipped into the acidic solution ए भुला, acid जो है blue को लाल बनाता है ठीक है, ए भुला, blue means भुरा, उसको लाल बनाता है तो ए भुला और उससे उल्टा है बे लाभ, ठीक है दो लाभ, लाल को बुरा बनाता है ठीक है, तो यह भी easy है, it will convert acid into base यह keywords है, इन सबको आपको याद रखना है क्योंकि chemistry में keywords बहुत important होते है इसी के उपर marks मिलते हैं जब आप इसके answers लिखते हैं so first is acid, a compound which dissolving in water and releases hydrogen ions तो यह सारे keywords आप दो बार पढ़ लेना ताकि आपको यह याद रहे overview देख लेते हैं और उसके बाद exercise solution करेंगे कल, आज वरना बहुत ही बढ़ जाए रहे so हमने इस chapter में क्या-क्या चीज़े सीखी so an acid is a substance with a sore taste acid जो होता है, वो खटे taste का होता है acid are corrosive in nature and turn blue litmus paper into red acid जो होते हैं, वो corrosive nature को होते हैं उसको खतम कर सकते हैं and turns blue litmus paper into red a भूला, acid फूरे को लाल बनाता है basis are better to taste base जो होते हैं, वो या तो तूरे या तो कड़वे होते हैं slippery to touch, जब आप उसको touch करोगे तो वो चिकने होते हैं turn red litmus paper into blue और लाल litmus paper को भूरा बनाते हैं, blue बनाते हैं substance that are neither acidic nor basic are said to be neutral ऐसे चीज़ें जो ना तो acidic हैं ना तो basic हैं उसको हम neutral कहते हैं indicators are used to identify the nature of substance acidic, basic or neutral कुछ indicators हम इस्तमाल करते हैं ताकि हमें पता चल जाए कौनसी चीज़े acidic है, कौनसी चीज़े basic है या कौनसी चीज़े neutral है litmus is the most widely used and universally accepted indicator पूरी दुनिया में हर कोई इस्तमाल कर रहा हो, ऐसा indicator litmus है जो हर कोई इस्तमाल करता है, it is universally accepted the strength of acid and basis can be measured on the pH scale using a universal indicator acid की इतना strong है या base की इतना strong है उसको जानने के लिए हम pH scale का इस्तमाल करते हैं जो की universal indicator है, पूरी दुनिया इसी से acid की ताकत को नापती है next, when an acid reacts with a base, it forms salt and water and the reaction is also known as neutralization reaction जब भी हम acid और base को mix करते हैं, तो वो नमक, salt और पानी बनाता है, water बनाता है और यह process mix करने की उसको हम neutralization reaction भी बोलते हैं, ठीक है तो इसी के साथ हमारा chapter होता है, खतम यहां तक फिर से आपको chapter twice read करना है, ताकि सारी चीज़े याद हो जाए in next class we are going to cover and solve and explain the whole exercise, पूर यह exercise को हम अगली class में solve करेगें ठीक है, आज के लिए इतना ही, I hope सारी चीज़े समझ में आ गई होगे, कुछ भी doubt नहीं होगा और बस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी बच्चों का thank you so much अजये पूरा देखने के लिए बच्चों काई बच्चों का बच्चों का नहीं है